नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए नई भर्ती 2023 का 13 भर्तियों का पूरा कलेक्शन लेकर आया हूं, जिसमें 13 भर्तियां हैं। इसकी क्या योग्यता रहेगी, आयु क्या रहेगा, पद क्या रहेगा, इसमें कौन-कौन सी जानकारी रहेगी और इसमें ऑफलाइन कौन सी रहेगी, ऑनलाइन कौन सी रहेगी, सारी जानकारी मिलेगी। बस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। आगे बढ़ते दोस्तों, क्या कुछ रहेगा सबसे पहले जानते हैं इंडियन आर्मी महू रिक्रूटमेंट 2023 के बारे में जानते हैं। इसमें क्या रहेगा, इंडियन आर्मी, नौसेना, मिलिट्री कलेक्शन, टेलीकॉम इंजीनियरिंग, इसमें आपको इस प्रकार की सारी जानकारी रहेगी। इसमें पेंटर, कारपेंटर, चौकीदार, ग्राउंड्समैन और स्टोर कीपर, इसके बाद में है tailor, telecommunication mechanic, cook, draughtsman और फाइटमैन, ये सा, सारी जानकारी है इसके अंदर, ठीक है। इसके बाद में इसमें वैकेंसी अभी तक किसी प्रकार की डिक्लेयर नहीं की गई है। 16 सितंबर लास्ट डेट रहेगी, ठीक है। अभी ये वैकेंसी स्टार्ट की गई है। चौकीदार और ये सारी जानकारी के लिए आप, आप देख सकते हैं ग्रेड पे आपके सामने है, ठीक है। अब इसके बाद में देखते हैं एजुकेशन जो है टेंथ और ट्वेल्थ ही मांगा इसमें। अब हम जानते हैं एज के बारे में, 18 से 27 इसमें एज रहेगी ड्राइवर के लिए और बाकी के लिए 18 से 25 रहेगी, ठीक है। आपका जो फीस रहेगा एप्लीकेशन का पचास रुपये रहेगा। इसमें सिलेक्शन की जो टेस्ट की प्रोसेस है वो रिटर्न रहेगी, ऑफलाइन प्रोसेस रहेगी और ऑल इंडिया के लिए रहेगा। अगली पोस्ट के बारे में बात करते हैं SSC recruitment 2023, staff selection commission यानी कर्मचारी चयन आयोग यहाँ पर दी गई है। इसमें पोस्ट के बारे में देखते हैं, junior Hindi translator, junior translator और हिंदी ट्रांसलेटर, इसमें जो है टोटल वैकेंसी 500 रहने वाली है। अब इसके बाद में देखते हैं कब से कब तक रहेगी, 22 अगस्त से लेकर 12 सितंबर तक आपकी जो है ये फॉर्म भरे जाएंगे। डेट ऑफ एग्ज़ाम की बात करने वाले हैं, अक्टूबर और नवंबर 2023 में आपका एग्ज़ाम रहेगा। ग्रेड पे की बात करते हैं, 9300 से अड़तीस, चौंतीस हज़ार आठ सौ तक टोटल आपका ग्रेड पे रहेगा। एजुकेशन की बात करें तो मास्टर डिग्री रहेगी, मैक्सिमम 30 ईयर की आपकी आयु रहेगी। अब फीस की बात कर लेते हैं, ओबीसी और जनरल के लिए सौ रुपये रहने वाले, बाकी सब फ्री रहेंगे। इसके बाद में रिटर्न एग्जाम रहेगी, टेस्ट रहेगा, इंटरव्यू रहेगा। इसके बाद ऑनलाइन मोड में ये एग्ज़ाम दी गई है, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं यहाँ पर ऑल इंडिया लेवल पर रहेगा और S S C dot N I C dot in ये वेबसाइट रहेगी। अब यहाँ पर देखते हैं आई ए एफ रिक्रूटमेंट 2023 के बारे में, एयरफोर्स के बारे में बात करते हैं। अब एयरफोर्स में अग्निवीर नॉन कॉम्बिटेंट, इसके बाद में देखते हैं इसमें अभी तक वैकेंसी डिक्लेयर नहीं की गई है। लास्ट डेट देखते हैं 1 सितंबर 2023 लास्ट डेट रहेगी। ग्रेड पे के बाद बात करते हैं तो 1 2 3 4 ऐसे ग्रेड पे अलग अलग दिया गया इसमें, ठीक है। इसके बाद में एजुकेशन जो रहेगी आपका टेंथ क्लास ही आपके एजुकेशन रहेगी। अब यहाँ पर बात करते हैं हम एज के बारे में। एज के बारे में समझ लेते हैं दोस्तों, साढ़े सत्रह साल से इक्कीस वर्ष तक आपकी एज होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म में हिस्सा ले पाएंगे। अब इसके बाद में देखते हैं यहाँ पर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है 28 दिसंबर 2002 से लेकर के 28 जून 2006 के बीच में होनी चाहिए, तभी आप फॉर्म में एलिजिबल हो पाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस अब आपकी कोई फीस नहीं लगेगी। रिटन टेस्ट, फिजिकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट रहेगा।
अप्लाई ऑनलाइन का मोड जो है ऑफलाइन ही रहेगा, ऑल इंडिया के लिए ये जॉब रहेगी। यहाँ पर नीचे देखते हैं, इसमें आपको जो है वेबसाइट भी दी गई है, अग्निपथवायु dot C D A dot in, ये वेबसाइट रहेगी, ठीक है। इसमें से आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। अब इसके बाद में देखते हैं, यहाँ पर आपका जो है आपका फॉर्म मिल जाएगा। ये ऑफलाइन की वैकेंसी है तो आपको जो है यहाँ से आपको फॉर्म भरना है और इसको आप स्पीड पोस्ट से आपको पोस्ट करना रहेगा। ध्यान दीजिएगा, ये ऑनलाइन वैकेंसी नहीं है। अब इसके बाद में जानते हैं अगली वैकेंसी के बारे में, ए आई ए ए डी रिक्रूटमेंट 2023। इसमें आपका जो है कम्प्लीटली भारतीय लेखापाल परीक्षा के लिए ये वैकेंसी है। एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी, 1773 आपकी टोटल पोस्ट है। 17 सितंबर 2023 लास्ट रहेगी। इसमें ग्रेड पे 4 रहेगा। अब इसके बाद में एजुकेशन में आपका जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए। एजुकेशन के बाद में अब आप एज के बारे में देखते हैं, 18 से 25 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। अब इसके बाद में देखते हैं एप्लीकेशन की कोई फ़ीस अभी तक डिसाइड नहीं है। सिलेक्शन का जो प्रोसेस रहेगा वो टेस्ट और इंटरव्यू दोनों मोड में रहेगा। एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो ऑफलाइन है, ऑल इंडिया के लेवल पर रहेगा। ये वैकेंसी का जो है आपको लिंक दिया गया है, यहाँ से आप फॉर्म भर के ऑफलाइन इसे बाई पोस्ट भेज सकते हैं। अब इसके बाद में यहाँ पर रहेगा ये ऑफिशियल वैकेंसी की आपको पूरी डिटेल हो गई है, ये ऑफलाइन रहेगी, ध्यान रखना दोस्तों। अब इसके बाद में देखते हैं U P P S C recruitment 2023, Uttar Pradesh public service, ठीक है, लोक सेवा आयोग, स्टाफ सिलेक्शन यानी कि मेल और फीमेल दोनों के लिए रहेगा। टोटल वैकेंसी के बारे में बात करें तो 2240 टोटल वैकेंसी रहेगी। स्टाफ नर्स मेल कैंडिडेट के लिए रहेगी 171 पोस्ट और स्टाफ नर्स फीमेल के लिए रहेगी दो हज़ार उनसत्तर टोटल पोस्ट रहने वाली है। अब इसके बाद में देखते हैं स्टार्टिंग रहेगी 21 अगस्त 2023 से लेकर 21 सितंबर 2023 तक रहेगी। ग्रेड पे रहेगा 9300 से 34800 तक का आपका ग्रेड पे रहने वाला। अब इसके बाद में देखते हैं ये ग्रेड पे हो चुका है। अब इसके बाद में देखते हैं आपका एजुकेशन में क्या रहेगा, बारहवीं होना चाहिए, जीएनएम होना चाहिए और बीएससी नर्सिंग होना चाहिए। 21 से 40 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ पच्चीस रुपये लगेगा और एससी एसटी के लिए एक पैंसठ रुपये टोटल चार्ज लगेगा। इसके बाद में अगर आप पीएच कैंडिडेट में आते हैं तो पच्चीस रुपये का चार्ज देना पड़ेगा। नेट बैंकिंग या ई चालान से आप फॉर्म भर सकते हो। Written exam, document verification, medical examination ये कंपलसरी रहेगा। एग्जाम का मोड रहेगा ऑनलाइन ही रहने वाला है, ठीक है। अब इसके बाद में देखते हैं यहाँ पर आपको जो है ऑल इंडिया उत्तर प्रदेश, ठीक है। इसके बाद में ये आपकी वेबसाइट रहेगी, इस वेबसाइट के द्वारा आपको पीडीएफ के द्वारा आपको कंप्लीटली जानकारी भी मिल जाएगी। अब इसके बाद में देखते हैं अगली पोस्ट क्या रहने वाली है। H P C L recruitment 2023, Hindustan petroleum corporation limited H P C L, ठीक है। इसमें इंजीनियरिंग, ऑफिस और अदर, इनमें से आपकी जो वैकेंसी के बारे में देख लेते हैं, दो सौ छिहत्तर टोटल पोस्ट रहने वाली है। 18 अगस्त से 18 सितंबर तक का आपका टाइम रहेगा। आपका ग्रेड पे है, अभी तक कोई चॉइस में नहीं लिया गया। Graduation, post graduation, engineering degree, C A, M B A या एम बी बी ए, ठीक है। ये इनमें से आप कोई से भी आपके पास अगर एजुकेशन है तो फॉर्म भर सकते हैं। आपकी एज रहेगी 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32 जो भी है इनमें से, ठीक है। इसमें आपका जो है आपका एप्लीकेशन फ़ीस रह, रहने वाला है ग्यारह सौ अस्सी और बाकी एस टी एस सी और पी डब्ल्यू के लिए आपको कोई चार्ज नहीं देना है, ठीक है। इसके बाद में देखते हैं यहाँ पर आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन और आपका जो है टेस्ट रहेगा, इंटरव्यू भी रहेगा। इसके बाद में हम देखते हैं यहाँ पर आपको जो है ऑनलाइन मोड रहेगा, ऑल इंडिया के लिए रहेगा और ये वेबसाइट रहेगी, इसी वेबसाइट से आप फॉर्म फिल कर सकते हो। अब इसके बाद में देखते हैं बी ई एल रिक्रूटमेंट 2023 यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बेल, ठीक है। इसमें आपका जो है पोस्ट का नाम रहेगा E A T technician, junior assistant और डाई इंजीनियर, ठीक है। इसमें 97 आपके टोटल पोस्ट रहेगी। 14 अगस्त 2023 से लेकर 9 सितंबर तक आपका जो है फॉर्म चलेंगे। इसके बाद में ये आपका ग्रेड पे रहेगा। अब इसके बाद में देखते हैं दसवीं आईटीआई डिग्री और डिप्लोमा, इनमें से आपके पास कुछ भी हो चलेगा। मैक्सिमम एज आपकी 28 होनी चाहिए। ये आपका जो है एप्लीकेशन का फीस रहने वाला है। S T S C P W D के लिए आपको जो है कोई शुल्क नहीं देना। टेस्ट इंटरव्यू रहने वाला है, ऑनलाइन प्रोसेस रहेगी, ऑल इंडिया लेवल की रहेगी और ये वेबसाइट रहेगी BHEL dot India dot in, ये वेबसाइट रहेगी। इंडियन नेवी रिक्रूटमेंट 2023, इसमें देखते हैं भारतीय नौसेना, ठीक है, ट्रेडमैन मेट, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ पर वैकेंसी आपकी तीन सौ बासठ रहने वाली है। 26 अगस्त 2023 से 25 सितंबर 2023 तक रहेगा आपका फॉर्म चलेगा। 18 से छप्पन हज़ार नौ सौ तक का ग्रेड पे रहेगा और दसवीं और आईटीआई वाले आप फॉर्म भर सकते हैं। अब इसके बाद में आगे बढ़ते हैं, एज क्या रहने वाली है, ये आपका जो है दसवीं और आईटीआई हो चुका है। अब इसके बाद में देखते हैं 18 से 25 वर्ष की उम्र होनी चाहिए, फीस कोई शुल्क आपको नहीं देना है। स्क्रीनिंग, एप्लीकेशन, रिटर्न एग्जामिनेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट आपको देना रहेगा। जो एग्जामिनेशन का मोड है वो ऑनलाइन रहने वाला है। इसके बाद all India all India level पर रहेगा। इस वेबसाइट के द्वारा आप फॉर्म भर सकते हैं। अब इसके बाद में देखते हैं एसएससी रिक्रूटमेंट 2023, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, कर्मचारी चयन आयोग। इसमें रहेगा आपका constable, executive male female, Delhi police, ठीक है। नंबर ऑफ वैकेंसी आपके 6000 के प्लस होने वाली है। 1 सितंबर से 30 सितंबर तक आपके जो है फॉर्म चलेंगे। 21,700 से उनसत्तर हज़ार एक सौ तक का आपका जो ग्रेड पे रहने वाला। इसके बाद में हम देखते हैं एजुकेशन के बारे में। बारहवीं पास कंपलसरी होना चाहिए, 18 से 25 वर्ष की उम्र होनी चाहिए और ये आपका फीस का स्ट्रक्चर रहेगा। ओबीसी जनरल वाले के लिए सौ रुपये लगेंगे, बाकी सब जीरो, ठीक है। इसमें computer based examination, physical test और मेडिकल टेस्ट होगा। इसके बाद एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन मोड रहेगी, ऑल इंडिया लेवल पर रहेगी। अब यहाँ पर देखते हैं यूपीपीएससी ईएससी रिक्रूटमेंट यानी कि संघ लोक सेवा आयोग। अब इसके बाद में देखते हैं यहाँ पर आपका जो पोस्ट का नाम रहेगा प्री एग्जामिनेशन यानी कि इंजीनियरिंग सर्विस में प्री एग्जामिनेशन 2024, ठीक है। वैकेंसी के अभी कोई डिटेल दिया नहीं है कितनी है। 6 सितंबर से 26 सितंबर तक आपका फॉर्म चलेगा। अब इसके बाद में जहाँ पर देखते हैं ग्रेड पे अभी तक कोई डिसाइड नहीं किया गया। आगे देखते हैं इसमें एजुकेशन क्या रहने वाली है, इंजीनियरिंग डिग्री होनी चाहिए और 21 से 30 वर्ष का उम्र होनी चाहिए। इसके बाद जनरल ओबीसी के लिए दो सौ रुपये का फीस लगने वाला, S T S C female और इन सभी के लिए कोई शुल्क आपको नहीं देना है। यहाँ पर देखते हैं प्रीमियर लीग एग्जाम, मेन एग्जाम और पर्सनल टेस्ट ये आपको होने वाला है। इसके बाद में एग्जामिनेशन का मोड रहेगा आपका अप्लाई ऑनलाइन यानी कि ऑनलाइन मोड ही रहेगा। इसके बाद ऑल इंडिया लेवल पर रहेगी, इस वेबसाइट के द्वारा आप फॉर्म को फिल कर सकते हो।
अब इसके बाद में देखते हैं अगली वैकेंसी के बारे में। यूपीपीएससी रिक्रूटमेंट 2023 यूनिक संघ लोक सेवा आयोग, यानी कि ये भी उसी प्रकार से, लेकिन इसमें पोस्ट अलग रहेगी। Combined geo scientist pre examination 2024, इसमें 20 सितंबर से 10 अक्टूबर तक आपका जो है फॉर्म चलने वाले हैं। अब इसके बाद में आपका ग्रेड पे क्या रहेगा, एजुकेशन क्या रहेगा। एजुकेशन में मास्टर डिग्री या एमएससी होनी चाहिए, इक्कीस से तीस वर्ष की उम्र होनी चाहिए। फीस स्ट्रक्चर के बारे में देखते हैं। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए आपको दो सौ रुपये लगने वाले हैं। इसके बाद में जो बाकी की कैटेगरी है उन सभी के लिए कोई चार्जेस नहीं देना है। इसमें भी आपको रिटर्न एग्ज़ाम और मेन एग्ज़ाम और इंटरव्यू देना रहेगा, ऑनलाइन मोड ही रहेगा। इसके बाद ऑल इंडिया लेवल पर आपकी जो है एग्ज़ाम रहने वाली है। अब यहाँ पर देखते हैं यूपीपीएससी रिक्रूटमेंट 2023 Uttar Pradesh sub coordinate service selection commissioner, ठीक है। इसमें देखते हैं जूनियर असिस्टेंट और इन सब की पोस्ट है, अड़तीस सौ इकतीस टोटल पोस्ट रहेगी। 12 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर तक आपका जो है फॉर्म चलने वाले हैं। अब यहाँ पर देखते हैं ग्रेड पे आपका 5200 से 20000 तक रहने वाला है। अब यहाँ पर देखते हैं एजुकेशन आपका बारहवीं पास होना चाहिए, 18 से 40 वर्ष की उम्र होनी चाहिए। एप्लीकेशन फ़ीस आपका जो है मात्र पच्चीस रुपये आपका लगने वाला है। अब यहाँ पर देखते हैं रिटर्न एग्जाम आपका रहेगा। अब इसके बाद में आपका ऑनलाइन मोड ही रहेगा, यूपी इंडिया आपके जो है रहने वाला है। इसके बाद में ये वेबसाइट रहेगी, इससे आप फॉर्म फिल कर सकते हो। W C L recruitment, W C L की बात करें कोल इंडिया, कोल इंडिया में आपका जो है ट्रेडमैन अप्रेंटिस की एक वैकेंसी निकली है, जिसमें आपका जो है ग्यारह सौ इक्यानवे टोटल पोस्ट रहेगी। ट्रेडमैन अप्रेंटिस 1815, इसके बाद फ्रेशर ट्रेड या अप्रेंटिस गार्ड के लिए 60 और अप्रेंटिस के लिए ये सारी पोस्ट दी गई। इसमें देखते हैं एक सितंबर से 16 सितंबर तक आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। ये एक, एक सितंबर से 16 सितंबर के आप जो है फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पर आपका ग्रेड पे भी दिया है, आपके स्क्रीन के सामने दिया गया है। इन सभी के लिए देख सकते हैं यहाँ पर हम कि ये आपका जो एजुकेशन लगने वाला है 18 से 25 वर्ष तक आपका वो जो है उम्र रहेगा। इसके बाद कोई फीस आपको देने की ज़रूरत नहीं रहेगी, ठीक है। फीस का स्ट्रक्चर हो चुका है, मेरिट लेवल पर ही आपका सिलेक्शन होगा, ऑनलाइन मोड होगा। इसके बाद में देखते हैं ऑल इंडिया लेवल का जो एग्ज़ाम है और इस वेबसाइट के द्वारा आप फॉर्म फिल कर सकते हो।